स्वास्त सुरक्षा सप्ताह जारी तो रहेगा लेकिन कुछ छूट भी मिलेगी कुरोना संक्रमन से बचाओ को लेकर जारखंड में एक बार फिर मिनी लॉक्डाउन की स्थिती रहेगी यहां स्वास्त सुरक्षा सप्ताह की अवधी बढ़ा दी गई है अब रज्य में 10 जून की सुबह 6 बजे तक मिनी लॉक्डाउन रहेगा स्वास्त सुरक्षा सप्ताह को लेकर आपदा प्रबंधन विभाग के बैठक में मौझूद स्थिती पर अधिकारियों के साथ चर्चा के बाद सीम हेमंत सोरे ने यह फैसला लिया है इस दोरान इपास की बाद्धिता खत्म की जा रही है कुछ शर्तों के साथ कई चीजों पर छूट भी दी गई है मंगलबार को आपदा प्रबंधन प्रदिकार की बैठक की अधिक्षता करते हुए सीम हेमंत सोरे ने कहा कि रज में कोरोना संक्रमन के मामले भले ही कम हुए है लेकिन खत्रा अभी टला रही है उन्होंने अधिकारियों के साथ मौजूदा स्थिके हर पहलू पर चर्चा करते हुए स्वास्त सुरक्षा सप्ताह को एक सप्ताह और यानि फिलहाल दस जून तक के लिए बढ़ाय जारे का निरने लिया है जिले के अंदर परचालन के लिए अब वाहनों के ई पास की अनिवार्यता को खत्म किया गया है ज्यादा संक्रमन वाले नौ जिले में कपड़ा, जोलरी, जूता, चपल की दुकानों को खोले जाने की अनुमती नहीं है बुकारो धनवाद, जमशेतपूर, देवगर, राची, हजारीबा, गडवा, गुमला और रामगड में पाबंदियां प्रभावी रहेंगी बाकी के 15 जिलों में सभी दुकानों को दो बज़े तक के लिए खुले रखने की अनुमती दी गई है हलाकि मॉल और मल्टी ब्रांड दुकाने बंद ही रहेंगी इंटर स्टेट और इंटर डिस्ट्रिक्ट बस परिवहन सेवा पर रोक जारी रहेंगी शादी समारों को लेकर पाबंदियां पहले की तरह प्रभावी रहेंगी स्विमिंग पूल पार्क जिम मेला प्रदर्शनी सिनेमा हाल इन सब पर अभी भी पाबंदी प्रभावी रहेंगी तो जो नौजिले हैं उन नौजिलों के तमाम लोगों को अत्रिक्त सतर्कता बरतने की आविशक्ता है अगर वो सतर्क रहें सजग रहें बोकारो धनबाद जमशेदपूर देवगर राची हजारीबाग गडवा गुमला और रामगड ये वो नौजिले हैं जहांके लोगों को अभी थोड़ी और सतर्कता बरतनी है थोड़ा और संयम से काम लेना है थोड़ी और सावधानी का ध्यान रखना है क्योंकि इन नौ जिलों में संक्रमन के फैलने की अभी भी संभावना बनी हुई है संक्रमतों की संख्या उस स्तर पर नहीं पहुँची है कि इन नौ जिलों में अत्रिक्त छूट दी जाए बाकी के 15 जिलों में छूट दी गई है काफी छूट है जिलों को दो श्रेणी में बाट कर रियायत दिया जा रहा है कपड़ा, जुलरी, जूता, चपल की दुकाने, मॉल, मल्टी ब्रैंड आउटलेट, सिनमा हॉल, स्विमिंग पूल ये सब अभी भी सभी जिलों में प्रतिबंधित है इंटर स्टेट और इंटर डिस्ट्रिक बस परिचालन अभी भी बंद रखा जा रहा है अगले एक सब्ता के लिए स्विमिंग पूल पार्क, जिम, मेला प्रतरशनी, सिनमा हॉल, मल्टी प्लैक्स, मल्टी ब्रैंड आउटलेट, इन सब पर पाबंदी रहेगी इपास की अनिवार्यता खत्म की जा रही है जिले के अंदर और इंटर डिस्ट्रिक में इपास की अनिवार्यता खत्म की जा रही है तो हम अलग अलग जिलों में मौझूद अपने सहयोगियों से बातचीत करेंगे और वहां जो स्थिती है वहां के लिए क्या स्पेशल गाइडलाइन्स जारी किये गए हैं और लोगों को और कितनी सतर्कता बरतने की आवश्यक्ता है इस पर बात करेंगे जमशेदपूर का पहले रुख कर लेते हैं हमारे सहयोगी प्रवीन जुड़े हुए हैं प्रवीन चार तारीक से क्या स्थिती रहेगी इसके दिशानर्देश आ गए हैं कुछ जिलों में जहां अभी भी संक्रमण फैलने का खत्रा बरकरार है वहां थोड़ी पाबंदियो को प्रभावी रखा गया है और काफी छूट अगर कहें तो बीते चार सप्ता के स्थिती से अगले सप्ता का आकलन करके देखे तो दिया जा रहा है देखे दिपक जिस तरह से सरकार ने या निर्ने लिया है और स्वास्ते सुरक्षा सप्ता की जो अवदी है वो बढ़ाई गई है जिले के अंदर लोगों की बहुत सारी समस्याइ हैं जो तुरंट इपास बनाना मुश्किल होता था और ऐसे में तुरंट इपास बनाकर तुरंट निकलना जैसे असपताल कचट कर हो दवाईयां करीदनी हो या फिर और भी बहुत सारी परेशानिया हो किसी के घर जाना हो बहुत जरूरी हो तो ऐसी बहुत सरी परेशानियों से अब लोगों को निजात मिल जाएगे, मुक्ति मिल जाएगी क्योंकि जिले के अंदर अगर किसी को एक इस्थान से दूसरे इस्थान जाना है सरकार ने जो निर्णे लिये हैं वो बहुत ही जरूरी थे ऐसे निर्णे लेने क्योंकि जो संक्रमन का अभी प्रकोप है वो अभी धीरे धीरे उतार चड़ा हो रहा है वो थमा नहीं है वो लगातार हम देख सकते हैं कि कुछ दिनों में आठ मोते की कुष्टी स्वास्ति भी कुछ दिनों में 2 की कुष्टी कर रही है तो कुछ दिनों में 11 की कुष्टी कर रही हूं से इसरकार ने जूं या वो बेहत ही जरूरी यह और ऐसे में सर्कार ने लोगों को अपनी सहे भागिता सुने शित करनी होगी ये जरूर है दीपक कि कुछ लोगों को परिशानियों का सामना अभी भी करना पड़ेगा जैसे कपड़े के दुकान हो गए जूते के दुकान या फिर जो एलरी दुकान और भी जो इतने भी जो सलून है जो सैलून संचालक है उन्हें जिला प्रशासन को इस पर भी एक बर विचार करना चीए क्योंकि पिछले कई दिनों से लगातार जो ये भुकमरी के कगार पर पहुंचे हुए इनकी स्थिती बद से बत्तर होती जा रही है लेकिन अगर हम इनकी स्थिती की बात करें और दूसरे तरफ उस विक्राल स्थि कि उस भयावा इस्थिती की बात करें जिससे हमने देखा है तो अपने आप में ये सरकार के द्वारा लिया गया निर्णे और सरकार द्वारा जो लिया जा रहा है वो काबिले तारीफ है क्योंकि देखे सबसे बड़ी बात है कि अगर तुरंट छूट दे दी जाए दिपक को डिल दे दी जाए तो इस्थिती भयावा हो सकती है क्योंकि जिस तरह से लोगों की आवाजाही हो रही है लोग जिस तरह से निकल रहे हैं धड़ले से बाजार में चले जा रहे हैं तो एक इस्थिती भयावा थी सबसे बड़ी बात है कि सरकारी जितने भी दीपक कार्या इसे में 9 जिलने में पुरुवी सी मुंदीले को भी रखा गया है और यहां पर पावंदेगा बंदीशें उसे निरंतर पिछले की तरहीं अगर हम कहे जाएं तो ओवर और पिछले की तरही यह बंदीशें और दस तारीक के बाद अब सरकार क्या नेड़े लेगी यえ तो वक्त बताएगा लेकिन सरकार के रूरा कि क्योंकि इन जिलों में संक्रमन फैलने का खत्रा अभी भी बना हुआ है धनबाद भी उन जिलों में से एक है हमारे सहीयोगी दिलिप जुड रहे है धनबाद से उन से जानते हैं कितना ये सही फैसला है क्योंकि वैवसाइक तबका काफी दबाव बना रहा था कि अब उन्हें छूट दी जानी चाहिए लेकिन कुछ छूट ही मिल पाई है पूरी छूट जो अन्य जिले जहां संक्रमण फैलने का खत्रा कम है उस हिसाब से छूट नहीं दी गई है दिले देखे बिल्कुल जिस तरह से पहले से ये कयास लगाये जा रहे थो और मुखमंत्री ने भी लोगों से राय जाननी चाहिए थी कि आखिर किन प्रस्थितियों में और कैसे छूट दिया जाए ताकि करोना का जो संक्रमंट दर में गिरावट हुई है वो बरकरार रहे और गिर जिसमें की धनवाद में भी डेंजर जो नमें था धनवाद में भी घुष्चना यह कई दुकाने खुल सकती है लेकिन तीन दुकान जो उन्होंने बंद रखने की बाते कही है अपनी घुटना में जोयर्य सॉप जूता चपल दुकान और कपड़े की और खासकरके ये तीन दुकान बंद रहने से जो वेवसाई वर्ग हैं, जो यहां के लोग हैं, जो चेमबर से जुड़े लोग हैं, उन्हों ने अपनी नराजगी व्यक्त की है, नराजगी जताई है, कि आखिर उन्हें इस स्रेनी से बाहर क्यों रखा गया है, क्योंकि क्रोना गाइडलाइन का पा यह को कि इनका भी वेवसाई प्रभावित हुआ है, यह भी पिछले कई दिनों से परिशान रहे हैं, इनको जो स्टाप की सेलरी नहीं निकाल पा रहे हैं, तो यह छूट की मांग कर रहे हैं, हलाकि मुखमंत्री ने जो फैसला किया है, वो को देखते हुए लिया है, लोग उत्सा है, उनमें खुशी है, और जब उनसे राय मांगे जारी थी, तो उन्होंनों भी अपने राय में यही कहा था कि कम से कम दस से दो उन्हें खुलने की इजाज़त दें, और उस इजाज़त के दौरान वो हर वो कोरोना गाइडलाइन का पालन करेंगे, जिसका सरकार न मुसीबते सकता सामना करना पड़े, तो जाहिर सी वात है, जितने दुकानदार गाइडलाइन का पालन करेंगे, उतने आम लोगों को भी पालन करना है, तब ही हम कोरोना यह से मामारी को मात दे पाएंगे, जी दिपर, बलकुल, राजधानी राची का रुख कर लेते हैं, राजधानी में भी परियाप्त छूट नहीं मिली है, ये भी उन नौजलों में शामिल है, जहां पाबंदियों को काफी हद तक प्रभावी रखा गया है, हाला कि छूट जरूर मिली है, अंजनी हमारे सायोगी जुड रहे हैं, उन से जानते हैं क्या स्थिती है, जी अंजन जो है, वही बाते सामने निकल कर आई हैं, लेकिन जो नौजलों को का आंक्रा है, वो कहीं न कहीं संक्रमितों की संक्या की बात करें, या मरीजों की बात करें, या ग्रोथ रेट की बात करें, मौत का आंक्रा की बात करें, इन जीलों में जो है, को देखते हुए, सरकार ने की बात करें गड़वा की बात करें धनबाद की बात करें बोकारों की बात करें तो इन जीलों को लेकर रामगल की बात करें तो हमें लगता है कि सरकार जो है बहुत सतर्क होकर धीरे-धीरे छूट देने का मन बनाई है और यह होना भी चाहिए तो कि अचानक तमाम चीजे या भिन भिन जगहों में इलाज हो रहा है तो और रांची में लगातार मरीजों की संक्या पूरे 24 जीलों में देखेंगे तो रांची है पूरवी सिम्मूम है ये दो जीले जो हैं सुरुवात से ही जब से कोरोना का संक्रमन फैला है तब से हर चीजें सबसे ज्यादा होती है तो हमें लगता है कि सरकार ने जो आपदा प्रबंधन की बैठक के बाद जो फैसला लिया है कि कुछ चीजें यहां इन जीलों में खुलेंगी लेकिन अधिकान सीजें बंद रहेंगी और इसमसे अच्छी बात यह है जो अन्य जो प का पालन नहीं करें इसका मतलब यह नहीं है कोविट के नियमों का पालन आपको करना अनिवार्य होगा और जहां तक हम लोगों पहले भी बात कर रहे थे कि जो यह पास की जो बात देता है वो छट्वा जो चरन होगा स्वास सुरच्छा सपता का जी उसमें बंदी से कर नेदने लिया है और वो चाहती है सरकार की लोग संक्रमित नहीं हो लोगों का जीवन बचे जीवन बचने के साथ साथ लोगों की जीवी का है वो चले लेकिन अभी भी जो है स्कूल कॉलेज हो स्विमिंग पूल हो या फिर बढ़े-बढ़े मॉल हो या ब्रांड जो अभी बन रहेगी जो को जीजों का दो करता है अ ओरिया के दो नाइक साया कोंटक्ट हो जाता ह्ल इंद्स सउने के साथ एकम लगोंar ऐसोन अस्कार अदिशनिकीसमित चीजों का दचति है तो करते हुए अनलेसिस करते हुए यह एक फैसला जरूर लिया है कि अभी जो है बहुत राहत जो है रांची में नहीं दी जाएगी तो हमें लगता है कि इसका जब लोग अनुपालन करेंगे और यह भी सरकार ने कहा है कि यह दस जून के पहले तक तमाम चीजों की फुर सर्फिंग हो गी और लगेगा बठोली और रहाँद देनी है सपर था क्या देगी य smd ने एक ए टो हमें लगता है कि इस पोरे भारत में संक्रमन का जो तर है वह जडरूर inom रह Comm gia किन लेकिन संक्रमित मरीज अभी भी इलाज रत हैं तो यह हमें लगता है कि इन चीजों को फोकस करते हुए और जहां वही दूसरी एक बात है कि ब्लैक फंगर्स के भी जो मरीज है वो भी मिल रहा है जी सरकार के लिए बड़ी चुनौती है लेकिन तमाम चुनौतियों का सामना क करने के लिए सरकार जो है बहुत फूप फूप कर कदम रख रही है और अनलिसिस करेगी तब जो है आने वाले समय में और रहात देगी लेकिन चीजों को लेकर अधी हम यह भी कह सकते हैं कि सरकार का जो फैसला होता है वो सरकार अकेली कोई फैसला नहीं लेती है सरकार अजीवी का सरकार का फोकस अब जीवन बचाने के साथ आजीवी का के साधन को बचाए रखना भी है उन नौ जिलों की जहांके हम बात कर रहे हैं कुछ अत्रिक्त पाबंदियां प्रभावी है उनमें देवघर भी शामिल है देवघर से हमारे सहीयोगी मनीश जुड़े कि बाकी राज्यों में इस्तितियां अच्छी हो रही है बलकि इसलिए कि जहारखंड में इस्तितियां काफी अच्छी हो गई बहुत राहत देने वाली हुई और जिस्तितियां बदली है उसके लिए सिधे-सिधे जो पाबंदियां लगी थी पिछले दो-3-17 जो चल रहा उसका फैदा हुआ है तो निश्ची तोर पर सरकार का यह फैसला है वह और लॉक वन की तरह जाने के लिए लेकिन जो राज्य में जिलों को दो स्रेंडिगों में बाटा गया है उसमें देवघर को जो स्रेंडी में रखा गया है वहां कुछ लोगों को जरूर कुसी कहीं जोसे बात है कि लगन के समय कपड़ए की दुकाग पर जज्यादा बिकरी होती हो और कुछ ऐसे भी मौल होते हैं दुकान-दार होते हैं जो ब्रैंडिंग जिनका ब्रैंड होता है वो सिर्फ लगर में ही उन की wil निऊ सरकार वले को बात को ओक्रें स करेंगे या फिर अपक जो वैसे लोग जो शादी व्यामें बिल्कुल मुख्य हैं जो रूप से सभी संसकार करते हैं तो उनके भी नए कपड़े होते हैं पंडित को भी देना होता है ऐसे में कपड़ों की दुकान का नहीं खोलना निस्चित तोर पे लोग की नराजगी है और मुझे जानकारी है कि आज देवघर के जो टेक्स्टाइल संग है वह इसे लेकर करेंगे और निस्चित तोर पे कल विरोध के स्वर्व ही सामने देखने को मिलेगा दूसरी सबसे बड़ी बात चीज़ है कि यह बाकी चीज़ों को खोल दिया गया उस पर कर रहा थी मैंने बात किए थी करना में देवघर सबसे आगे हैं जी और अगर हम एक्टिव केस की बात करें तो कल नए यारा मात्रेगारन संकमित केस आये हैं और अब तक सिर्फ 378 ही केस एक्टिव हैं यानि कि हम कह सकते है कि स्थितिया उतनी बुरी नहीं है जितनी की जिस तर स्रेनी में बाटा गया दूसरा एक लगन मिलता है यानि साधी बिवा का उलता है यह दो चीज़ें बाकी चीज़े यहां नहीं है तो और निर्वित जितने भी हैं अधारित जो टूरिजम है होटल बे उसाय हो रेस्तोरेंट हो या फिर मंदिर बेचने वाले हो इन सब की कमर तूट चुकी है कपड़ा जूता और ज्वैलरी को बंद कर देना तब लगन अभी बचा हुआ कुछ लोग साधी करना चाहिए तो कि कपड़ा में अब लोग दो बाते बहुत असपस्ट है लोग डरे हुए भी है करोना के दूसरी लहर से बुरी तरह डर गए और सजग भी है रोडों पे है और मुझे जनकारी है कि आज पास के भी जो जीले हैं बिहार के भी अगर बजार है तो उसके लिए बड़ा बजार यह माना जाता है यहां कपड़ों-पड़ों के सोरूम बड़े-बड़े हैं यहां मनीश आपने विवसाइक तबके का दर्द बहुत ही बहतर तरीके से क्या समस्याएं हो रही है और क्या समाधान होना चाहिए क्या मांग है उनकी यह बहुत अच्छे तरीके से रखा है तो ऐसे में हम चाहेंगे आप यह भी बताएं कि संक्रमन की क्या स्थिति है वहां संक्रमित मरीजों के अस्पताल आने की संख्या टेस्टिंग की संख्या और जो संक्रमेत स्वस्थ होकर घर लोट रहे हैं, क्या वो संख्या इस बात को सुनिश्चित करता है कि देवघर को भी परियाप्त छूट मिलनी चाहिए पाबंदियों में। ठीक हो करके घर लोट रहे हैं, अगर हम बात करें तो मात सिर्फ 378 लोग ही एक्टिव केस में हैं, जो ठीक होके चले गए और जब बचे हुए मात 3078 हैं, कल 11 लोग ने का मामला सामने आया है, और वाकि उन से टच में हों का भी ट्रेसिंग किया जा रहा है, तो हम यह कह सकते ह कि इस्तिती उतनी बुरी नहीं है, जितनी की बुरी जिस तरहार पर जो बनाया गया, जिला जिस तरह से बाटा गया, तो मुझे लगता है कि लोग समझदार हैं, और यह अधार हो सकता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि सरकारी एस्पताल में भी सुवधाय लगतार देख रहे हैं, लोग कितने सतर कहें, कितनी समझदारी बरत रहे हैं, और सावधानियों का किस सतर पर पालन कर रहे हैं, यह भी हम लगातार देखते आए हैं, तो संक्षेप में हम अपने सभी सहयोगियों से जानना चाहेंगे, क्या सरकार मौझूदा स्थिती को देखते बहुत भी समझ रहे हैं, आपको याद दिरा दे कि सरकार ने यह बात कही थी, कि पहले युवाओं का वैक्सिनेशन करा जाएगा, ताकि जो कोचिंग और स्कूल कॉलेजेज हैं, उसमें पठान पालन लोट कर रहे हैं, दूसरी चीज की जीवका की बात कें सरकार से लेकर सरकार भी करती रही है, और लोग सजग हैं, लोग समझदार हैं, बेवज़ा लोग नहीं घूमेंगे, तो निश्चित तोर पे एक मौका देना है, प्रवीन, आप क्या देख पा रहे हैं, और आगे क्या उम्मीद है, लोग समझदारी से काम लेंगे? देखे दीपक, अगर अभी भी लोग नहीं सतरक्वें, नहीं समलें, तो इस्तिती और भिक्राल होगी, क्योंकि सामने एक भुकमरी की समस्या भी उत्पन हो रही है, क्योंकि जिन लोगों को छूट से दरकिनार किया गया है, अलग रखा गया है, वे दभी जमान से सरकार को कोस्ते वे नजर आ रहे, लेकिन उन्हीं समझना होगा कि माना जीवें नहीं बचेगा, तब जाके जीवी का भी बचेगी, तो ऐसे में सरकार के दोरा जो निर्ना लिये जा रहे है, सरकार के दोरा फैसला लिये जा रहे है, अगर दस तारीक के बाद रियायत दी जाए, नवबत ना आ जाए, दिले का लगता है? धनबाद के लोग इतने सतरक समसदार नजर आ रहे हैं, जो हालात है, अधिक प्रतिशत उन लोगों का है, जो सतरक बडत रहे हैं, या फिर उन लोगों का जो अभी भी ला परवाह नजर आ रहे हैं? कि लोग लापरवा हैं वो कभी सुधर नहीं सकते हलागि कि लोग समर्थन कर रहे हैं, लोग सरकार काभी समर्थन कर रहे हैं, जिसरह से सरकार ने लोग और वेवसाईू पे आम लोगों पे चोटे चोटे दुका WARशा करके उच्छाजत दिया हैं, दुकान खोलने की, तो जाहिर सी बात है लोग और दुकानदार और छोटे-छोटे वेवसाई भी सरकार का भरोसा नहीं तोड़ेंगे और कोरोना संकर्मन दर को रोकने में खतम करने में सरकार और जीला परसासन की जितनी भूमी का है उतनी भूमी का आम नागरिकों की भी है, बेवसाईओं की भी है और दुकांदारों की भी है तो जाहिर सी बात है ये लोग भी सरकार का समर्तन करेंगा और सरकार के भरोसा तोड़ेंगे नहीं क्योंकि इन्हें पता है कि अगर संकर्मन के दर में लगातार ही जाफा होगा तो लोगों को जरूर लोग नियमों का पालन करेंगे और यही वज़ा है कि सरकार का कहे अनुसार तमाम जो चीजे हैं राची के लोग भी एडॉक्ट करते हैं बले कुछ लोग ऐसे हैं जो फाइन देते हैं तो ऐसे इतनी भीड में कुछ लोग इस तरह के होते हैं लेकिन अमूम भरोसा है यही वज़ा है कि मुक्यमंत्री है मंसोरेड ने त्वीट कर सबसे पहले पूरे राजी की जनता को धन्य बात दिया था कि स्वास सुरक्षा सब्ता में आप लोगों नियमों का पालन किये सरकार की बातों को सुना स्वास को लेकर आप लोग तमाम चीजों का जो क करते रहे तो भरोसा पर ही तमाम चीजें चलती है बिलकुल सरकार हम पर भरोसा कर रही है तो हमें भी सरकार पर भरोसा करने की आवश्यक्ता है सरकार जो फैसले ले रही है विश्यशग्यों और आम लोगों की सलाह से फैसले लिए जा रहे हैं तो इस बात की गुंजाइश बेहद कम है कि सरकार हमारे आजीवी का को प्रभावित कर पाए ऐसा फैसला बिलकुल नहीं लेगी हमारी सुरक्षा प्रात्मिकता है आजीवी का दूसरे नंबर पर आता है तो पहले हमारी सुरक्षा और उन नौ जिलों में जहां संक्रमन फैलने का अभी भी डर है वहां थो पहुंचाने के लिए इस खास पेशकर्ष में फिलहाल इतना ही आप देखते रहिए न्यूज 11 भारत